आईए चलिए आप और हम लोग मिलकर के ब्राह्मनों के गुण को देखते हैं है ना बोलिये ब्राह्मन भगवान की जैवो अभी क्या है ना ये महापुरुष व्यक्ति लड़का लाउंडा हमको मिला जो ब्राह्मनों के गुण बता रहा था अब से पहले जब अन्य लोग ब्राह्मनों के बारे में कुछ बाते बोलते थे कि ब्राह्मन इतना शातिर होता है या ब्राह्मनों ने अपनी शातिरता की वज़े से इस देश पे इतना कबजा किया और इस तरीके से बहुजनों को गुलाम बना करके रखा तो लोग थोड़ा कम यकीन मानते थी तो मैंने सोचा और सोचा किया मेरे को इसका वीडियो दिखा ओ मैंने का भाई साब इसने जो बाते बताई ब्रामनों के बारे में मैं सोचकर कर दंग रह गया अब चलिए सुनते हैं कि उसने वह अच्छाई बताई हैं या बुराईयां सुनते हैं साथ में मिल करके ब्रामन से अपने जगडा कर लिया ब्रामन के विरुत आप को यह सी टीका टिपनी करने लगे ब्रामन से कुछ गलत कहने लगे ध्यान रखना ब्रामन बदले में जवाब नहीं देगा फुद लड़ेगा नहीं पर लड़ाएगा ऐसी जगे के स सातों पुष्टें उलजी रहेंगे कोई निकाल नहीं पाये ब्रामन का कार दे देगा नामन स्वयम लड़ता नहीं है पर वेटा लड़ाता है ऐसी जगे है उसातों पुष्टें उसी में निकल जाएंगे बार में निकल पाई ब्राम्मन पेठी पताल छलो बले ब्राम्मन साथ हजार को जारे ब्राम्मन सोख समुत्र कियो अरो ब्राम्मन ही दुष्ट ने दल मारे ब्राम्मन लाक हनी हरी के तनो ब्राम्मन ही जदो वंस उजारे ब्राम्मन से मतिवेर करो को से को ब्राहमन से पर में श्वर हरे अब इस व्तिवेर करो उख मर्णे ऑली एंट भगवा शने आपने कि ने का ही बोलुकि इसमें वेर को ज़्यादा बोलने कर बास हैं कि ब्राहमनल लोग जो है ना और हो खास तोर उसे जो ब्राह्मन वाद फैलाने का काम करते हैं देखिए इसमें जाती बहुत हैं वंश बहुत हैं अमीर हैं गरीब हैं काले हैं गोरे हैं मतलब हर तरीके की तमाम तरीके की उंच नीच हैं भेदभाव हैं सारी इसे दिक्कत नहीं है दिक्कत तब यह होती है जब कोई गोरा गोरावाद दिखाए, ना दूसरों पर अत्यचार करके, कोई काला काला वाद दिखाए, कोई ब्रामन ब्रामन वाद दिखाए, उससे प्राबलम होती है, कि जब वो दूसरे लोगों को नीचा दिखा करके, अपने आपको सर्वसरेष्ट बताता है, अब ये महाशे जो है ना कर देवता तो रहां मटें सो सभी के देवता हैं यह लोग कहते हैं कि जो ब्रह्मान्ल है उससे तो देव भी हार गए परमिश्वर भी हार गए भगवान हार गए और ब्रह्मान देवता की जै सनो लिए अपने इस लांड sellers ने क्या बोला है कि ब्राह्मन देवतागी जय और ब्राह्मन ये है वो है ब्राह्मन थे तो परमिश्वर भी हार गए ब्राह्मन को कभी कुछ बोलना मत ब्राह्मन को कभी कुछ कहना मत अब मैं इससे ये पूछता हूँ क्या है भाई तू यदि तू भी ब्राह्मन है है तो क्या है तू तिर में क्या ऐसा नया क्या ऐसा अलग है जो मुझे में नहीं है या फिर ये कह लो कि शूद्र में नहीं है ये अपने आपको ब्राह्मन कहता है और इसके जैसे और भी जो लोग है वो अपने अपको ब्राह्मा कहते हैं भगवान का रूप कहते हैं और मैं कहते हूं कि ब्राह्मानों से परमिश्वर हार गई तो तुम क्या चीज तो मैं पूछना चाहता हूं इससे भी और इसके जैसे तमाम लोग जो हैं उनसे भी और जो वो कौन सा काम है ऐसी वो कौन सी चीज है जो तुम कर सकते हो लेकिन मैं नहीं और ये तुम और मैं का जो मैं भेद पूछ रहा हूं न ये बेद ब्राह्मन और शुद्र की बात हो रही है कि ऐसा कौन सा काम है कि आज के समय में ब्राह्मन कर सकता है लेकिन शुद्र नहीं कर सक यई स्वाइंको और भाई अ oh yeah nice that and began आरम udah क्या कर सकते हो वाई तुम ही में ठड़ी बड़ी पढ़ी फथे चौपाती चाड लाइनों को पढ़कर के चाडलाइनी दुनाते हो क्या कॉंग तुम कॉन सा तुम बगों कुछ युनिक कर रहे हो तुम कॉन सा जो शुनो क्रोड़ों भूके लोग हैं क्या उनको चुछ के बजाकर अंग कि उस्पर दे रहे हो या यह जो वीचारे गरीब बजाकर मेकान दो में मकान दो रहता है Pak पता नी तो हम बहुत है हॉम है न तोय फ्रमेश्वर को हरा दिया कैना अपनी आपनी पठ वाक और जब बात आती है न सामाजिक की जब बात आती है रिजर्वेशन की तब यह लोग रोना करते हैं अर्य हम तो ब्रामन हम गरीब हैं हमारे पास नोगरी नहीं है हमारे पास पैसा नहीं हमको भी आरक्षण तो अच्छा जब सामाजी का अधिकार सामाजी खकी बात आई तो तुम ब्राह्मन गरीब भी हो गए का जब ब्राह्मण हो भाई तुम तो एक तरफ तो अपनी चोड कम नहीं हो कहते ना कि टांग फटे तो फटे लेकिन पोजिशन ना घटे मुझे वह वाला हिसाब लगता कि एक तरफ तो तुम लोग हम तो हमसे बड़ा कोई ही नहीं और जब बात आती है एक्श्वियटी जब बात आती रियलिटी जब बात आती है फैक्ट्स की अब बात आती है प्रैक्टिकल लाइप की जो हमारी आपके और सभी लोगों की है तब यह लोग कहते हैं जी बरहम्मण तो गरीब भी है कि उनको भी इसने रिजर्विशन दो अच्छा अब में अगर कोई गरीब अमीर ब्राम्मन है उन से मांगो ना तुमको समाच से मांगने की प्रमिश्वर को और लेकिन एक बात और आपको बताओं इस बंदे न सही बोला कि जो ब्राह्मन है न वो कभी भी आखर के फ्रेंट पे नहीं लड़ता वो दूसरों से तुमारे ही कुनबे के तुमारे ही घर के लोगों से तुमें लड़ा देगा और तुमारी साथ पुष्टे नहीं समझ पाएंगी कि आखिरकार ये लड़ाई शुरुवात हुई तो हुई क्यों तो इसी लिए इन जैसे लोगों से बचना बहुत जरूरी है जो इसपेशली ब्रह्मन वाद को फैलाने का काम करते हैं तुम ब्रह्मन हो छत्रिय हो वैश्य हो शूद्र हो अंग्रेज हो हिंदू हो मुस्लिम हो क्रिस्चन हो आंगड़ा हो बंगड़ा हो पड़ाहे लिखाये करो अपना आगे बढ़ो देश में डवलेपमेंट करो अपना जीस्टी बढ़ो इंकम टैक्स दो सारी चीज़े करो लेकिन तुम ससुरा कोई एक बन करके नुक जी हम ही हम है हम ही हम है तो ना बेटा ना यह तो संभव नहीं है और खास तोर से डॉक्टर को वीडियो पसंद आई है अच्छी लगी है और चाहते हैं कि यह जानकारी सभी लोगों तक पोशनी चाहिए तो इस वीडियो को शेयर कीजिए मैं प्रशान कोद मिलता हूँ आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद